नमस्कार दोस्तों कैसे आप लोग दोस्तों साइद आप लोग को मालूम होगा कि इस पेस में भीजा गया धर्ती का सबसे राश्तमय जीओ ब्लॉब जी हाँ दोस्तों साइस्वन आपने और साथी एरिया 51 इतना राश्तमय और चर्चिविते हो है आई इस वीडियो के माध्य से जानते हैं एलियन्स की होने पर लगातार यकीन और खोज करने वाले अमेरिका में साल 1950 में ही कहा जाने लगा कि एरिया 51 में एलियन्स रहते हैं इसकी वज़ा थी जहां का टीली बाड़ों के बीच राद भी राद उड़ने वाले वीमानों की चमद दिखाई देना जून लेकिन एलियन्स की होने से इंकार करते हुए उसने बताया कि ये अमेरिकी एरपोर्स बेस है निवादा में एक सूखी हुई जील पर बसा ये छेदर चारों तरब से बिचली के तारों वाले कटीली बाड़ों से गिरा है सीमा पर जगा जगा चेताउनी लगी हुई है कि भ को भी गुजरने की अनुमती नहीं है लगबक 3.07 किलियो मीटर में फैला इस छेतर को हागी में सेटल लाइट से देखा जा सकता है वरना पहले ये भी नहीं था वैसे माना जाता है कि अमेरिकी से ने अतुजिक बिवानों को विक्सित करने के लिए एरिया 51 का वियोग करती इस कान के लिए यहां लगबक 1500 लोग तैनात है वैसे एलियन्स के होने के बारे में भी यहां कई कांपरेसी ठेउरीज हैं जैसे कहा जाता है कि साल 1947 में न्यू मेक्सिको के रास्वेल में एलियनों का एक अंत्री सियान दुरगटना गरस्त हो गया था उस यान और उसके पा यहां तक कि साल 1989 में रावट लेजन नाम के एक वेकी ने दावा किया था कि उसने एरिया 51 के अंदर एलियन तक लिकी पर काम किया है जो भी हो अभी तक एरिया 51 के रास्यों को कोई सुल्हा नहीं सका इस पेस में भेजा गया धर्ती का सबसे रास्यों जीव व्लॉग बेग्यानिक कर रहे है इस बात की खोज स्लाइन बोल पहली बर करीब 500 मिलियन सार पहले पित्वी पर देखा गया था यह एक कोसिका से बना होता है जिसमें कई नाभी होते हैं लंबे शमेशे विग्यानिक अंत्रिच में जीवन की खोज कर रहे हैं इसी कड़ी में अब धर्ती पर रहत से बने जीव ब्लॉग को अंत्रिच में भेजा गया है यह जीव एक तरह से धर्ती का एलियन है यह एक अंकेटराज्ड एलिमेंट है जो ना मचली है ना पच्छी और ना ही कोई फंगस प्रांस की स्पेस एजंसी सी एंड एस से जुड़े अर्थ एंड लाइफ चाइंस के प्रोफेसर पियरी फेरेट ने कहा है कि यहां एक ऐसी एकल पोसिका है जो बिना विभादित हुए बढ़ती है और इसमें ना मू होता है ना पैर और ना ही मस्तिस बेज्ञानिकों का मकसद इस जीव पर भार हिंता के असर की जाच करना है फेरेटे कहा है कि कोई नहीं जानता कि माइक्रो ग्राविटी वाताबर्ण में इस जीव का बेभार क्या होगा या किस दिसा की तरफ आगे बढ़ेगा दोस्तों इजी के साथ वीडियो को समात करते हैं और मिनते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए हसते रहें बुस्कुराते रहें आइए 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 आइए